हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये ghatna chakra History 2023 का डिस्कशन है। हम लोग ancienthistory को DISCUSS कर रहे हैं। ancienthistory में हमारा टॉपिक चल रहा है गुप्त एवं गुप्तोत्तर युग। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 111 तक ऑलरेडी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आज का जो सेशन है प्रश्न संख्या 112 से स्टार्ट करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। मैं कुछ लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोगों ने हमें काफी सपोर्ट किया है, काफी प्यार दिया है। इसी तरह आप अपना सपोर्ट प्यार बनाए रखें। तो चलिए 112 नंबर प्रश्न को देखते हैं। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध वेदांत दर्शन के साथ नहीं है? किसका संबंध वेदांत दर्शन के साथ नहीं है? सही जवाब है अभिनव गुप्त का। वेदांत दर्शन को भारतीय विचारधारा की पराकाष्ठा माना जाता है। वेदांत का शाब्दिक अर्थ होता है, वेदांत का मतलब होता है वेद का अंत या वैदिक विचारधारा की पराकाष्ठा। वेदांत दर्शन के तीन आधार हैं, उपनिषद है, ब्रह्मसूत्र है और भगवत गीता है। इन्हें वेदांत दर्शन को इन्हें वेदांत दर्शन को प्रस, देखिए प्रस्थान त्रयी कहा जाता है। कई सूक्ष्म भेदों के आधार पर इसके कई उप संप्रदाय एवं इनके प्रवर्तक हैं, जैसे शंकराचार्य का अद्वैतवाद, रामानुज का विशिष्टाद्वैत, माधवाचार्य का द्वैतवाद। अभिनव गुप्त की मुख्य ख्याति तंत्र तथा अलंकार शास्त्र के क्षेत्र में है। दर्शन क्षेत्र दर्शन के क्षेत्र में तर्क शास्त्र तर्क शास्त्र से जुड़े हुए थे। 113 नंबर है, सूची वन सूची टू के साथ मिलान करना है तो काफी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। विक्रम संवत्सर, शक संवत्सर, गुप्त संवत्सर और कली संवत्सर, इसका जो समय है, इसका गणना जो है कैसे करते हैं, किस समय से करते हैं। तो देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो विक्रम संवत्सर है, इसका जो संबंध है वो किससे है, तो याद रखिएगा सही जवाब है विक्रम संवत्सर का संबंध अंठावन ईस्वी पूर्व से है, अंठावन ईस्वी पूर्व। शक संवत जो शक संवत्सर है इसका जो संबंध है वो है 78 ईस्वी पूर्व। इसके बाद अगर बात करें तो गुप्त संवत्सर का संबंध जो है 320 ईस्वी पूर्व जो है, और कली संवत्सर का जो संबंध है वो है 3102 ईसा पूर्व। यानी इसका सही जो ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन में दिया गया है। विक्रम संवत को कृत संवत या मालव संवत भी कहते हैं। इसकी तिथि संतावन या अंठावन ईसा पूर्व मानी जाती है। शक संवत की तिथि 78 ईस्वी मानी जाती है। इस संवत का प्रवर्तक कनिष्क को माना जाता है। गुप्त संवत की स्थापना चंद्रगुप्त फर्स्ट ने 319 से 320 ईस्वी में की थी। कली संवत जो है 3102 ईसा पूर्व को माना जाता है।
114 निम्न कथनों पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। इसमें जो है चार कथन दिए गए हैं, चारों कथन को देखेंगे। पहला है विक्रम संवत जो है अंठावन ईसा पूर्व से आरंभ हुआ, ठीक है। दूसरा है शक संवत 78 ईसा पूर्व से आरंभ हुआ। गुप्त काल सन 319 ईस्वी से आरंभ हुआ। भारत में मुसलमान शासन का मुख्य युग ग्यारह सौ बानवे ईसा पूर्व से शुरू हुआ। इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। विक्रम संवत 58 ईसा पूर्व या संतावन ईसा पूर्व से शक संवत 78 ईसा पूर्व से प्रारंभ हुआ था। गुप्त वंश की स्थापना श्री गुप्त ने की थी। गुप्त काल के प्रारंभ से तात्पर्य गुप्त साम्राज्य या चंद्रगुप्त प्रथम के शासनकाल के आरंभ से है। आठवीं शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा भारत के सिंध प्रांत को प्राधिकृत कर लिया गया था, परंतु भारत में मुसलमान शासन का युग मोहम्मद गोरी के तराइन के द्वितीय युद्ध में विजय से प्रारंभ माना जाता है। इस प्रकार चारों कथन सही है। कुछ प्रश्नों के उत्तर आयोग की मान्यता पर जो है निर्धारित होते हैं। प्रश्न ऐसे भी ऐसे ही प्रश्नों में से एक है, यदि यहाँ गुप्तकाल के आरंभ से आशय श्री गुप्त से हो, भारत में मुस्लिम शासन का युग बारह सौ छह ईस्वी को छह ईस्वी से, बारह सौ छह ईस्वी से, यानी गुलाम वंश की स्थापना से माना जाए तो पहला ऑप्शन सही होगा, अभिष्ट विकल्प। इसलिए इस प्रकार कथन तीन को सही और चार को गलत मानने पर अभिष्ट विकल्प सी हो जाएगा, याद रखिएगा। गैधिया था क्या था? गधया क्या था? गधया क्या था? तो ये एक सिक्का था, ठीक है, मुद्रा था, ऑप्शन ए। गधया एक प्रकार का रजत सिक्का था। इस सिक्के को ससैनियन सिक्कों के अनुकरण पर चलाया गया था। पूर्व मध्यकाल के दौरान आठवीं नौवीं शताब्दी से ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य ये सिक्के मुख्यतः पश्चिमी भारत में प्रचलन में थे। 116 पुलकेशिन फर्स्ट का बादामी शिलालेख शक वर्ष चार सौ पैंसठ का दिनांकित है। यदि इनसे या इसे विक्रम संवत में दिनांकित करना हो तो वर्ष होगा, तो वर्ष होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा, वह वर्ष हो जाएगा 601, आ, मतलब कि ईस्वी, यानी ऑप्शन ए। शक संवत का प्रारंभ 78 से माना जाता है। विक्रम संवत का 57 या 58 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। पुलकेशिन फर्स्ट के बादामी शिलालेख को विक्रम संवत से दिनांकित करने के लिए हमें चार सौ पैंसठ में 78 और 58 को जोड़ना होगा, इसलिए प्राप्त जो हो जाएगा वो हो जाएगा 601 विक्रम संवत। 117 है, मालव संवत इस नाम से भी जाना जाता है। मालव संवत किस नाम से भी जाना जाता है?
इसका सही जवाब हो जाएगा मालव जो संवत है, जिस नाम से जाना जाता है वह है कृत संवत। कृत संवत बी ऑप्शन। विक्रमादित्य प्राचीन भारत के एक प्रसिद्ध सम्राट माने जाते हैं, जिन्होंने 57 ईसा पूर्व में विक्रम संवत या विक्रम कैलेंडर की स्थापना की। विक्रम संवत को कृत संवत और मालव संवत के रूप में भी जाना जाता था। भारत में ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ शक संवत और विक्रम संवत का भी प्रयोग किया जाता है। 118 एक चालुक्य अभिलेख के तिथि अंकन में शक संवत का 556 जो है वर्ष दिया हुआ है, इसका तुल्य वर्ष कौन सा होगा? इसका तुल्य वर्ष होगा कौन सा होगा बताइए? 634 ईस्वी। कैसे? शक संवत का प्रचलन जो है याद रखिएगा कुषाण वंशीय शासक कनिष्क ने, कनिष्क जो था इसने 78 ईस्वी में किया था। शक संवत में 556 जो है अंकित है, तो ईस्वी सन में 556 और 78 जोड़ देंगे तो 634 ईस्वी हो जाएगा। 119 पुराणों के अनुसार चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान क्या था, कहाँ था? पुराणों के अनुसार चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान कौन सा था? सही जवाब है प्रतिष्ठानपुर। पुराणों के अनुसार चंद्रवंश या सोमवंश क्षत्रिय वर्ण के तीन मूल वंशों में एक था। दो थे सूर्यवंश और अग्निवंश। चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान त्रेता युग में प्रयाग था, लेकिन प्रलय के बाद, ठीक है, द्वापर युग में चंद्रवंशीय सनवारन ने प्रतिष्ठानपुर में राजधानी की स्थापना की थी, यानी वर्तमान झूसी इलाहाबाद। 120 मौखरी शासकों की राजधानी कहाँ थी? मौखरी शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो याद रखिएगा कनौज। बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में अगर बात करें तो मौखरी गुप्तों के सामंत थे। मौखरी कौन थे? गुप्तों के सामंत थे, जो मूलतः गया के निवासी थे। मौखरी वंश के शासकों ने अपनी राजधानी कनौज बनाई थी। इस वंश के प्रमुख शासक हरिवर्मा, आदित्य वर्मा, ईशान वर्मा, सर्ववर्मा और ग्रहम वर्मा थे। 121 है, कौन एक सही सुमेलित नहीं है? कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ईश्वर वर्मन जौनपुर प्रशस्तर अभिलेख। बी ऑप्शन बिल्कुल, सॉरी ए ऑप्शन जो है सर्व सर्ववर्मन गया ताम्रपत्र, जो सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो ऑप्शन ए जो है सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन ए मतलब कि करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सर्ववर्मन का ताम्रपत्र अभिलेख असीरगढ़ से प्राप्त हुआ है, न कि गया से, तो याद रखिएगा। 122 है, गुप्त वंश के पतन से लेकर आरंभिक शताब्दी सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के उत्थान तक उत्तर भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों का शासन था? गुप्त वंश के पतन से लेकर आरंभिक सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के उत्थान तक उत्तर भारत में निम्नलिखित में से किन राज्यों का शासन था?
इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा मगध के गुप्त, थानेश्वर के पुष्यभूति, कनौज के मौखरी और वल्लभी के मैत्रक, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य तक शक्तिशाली गुप्त साम्राज्य के पतन के फलस्वरूप भारतीय राजनीति में विकेंद्रीकरण तथा विभाजन की प्रवृत्तियां आरंभ हो गई। इस दौरान अनेक स्थानीय सामंतों और शासकों ने अपनी स्वतंत्रताएं घोषित कर ली। गुप्त वंश के पतन से लेकर आरंभिक सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के उत्थान तक भारत में निम्नलिखित राज्यों का शासन था। पहला मगध के गुप्त, थानेश्वर के पुष्यभूति, कनौज के मौखरी, वल्लभी के मैत्रक। अगर बात करें तो अगर पूरब और पश्चिम का विभाजन न करके केवल उत्तर और दक्षिण का विभाजन किया जाए तो बी सही उत्तर हो जाएगा। 123 वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की? वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की? देखिए अगर बात करें तो वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की, तो याद रखिएगा सही जवाब है पुष्यभूति ने। किसने की? पुष्यभूति, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में दो लाइन है। बाणभट्ट की रचना हर्ष चरित्र के अनुसार वर्धन वंश की स्थापना पुष्यभूति नामक व्यक्ति ने थानेश्वर या स्थानेश्वर में की थी। थानेश्वर या स्थानेश्वर। हर्षवर्धन इस वंश का सबसे महान शासक था। 124 हर्ष के समय की सूचनाएं किसकी पुस्तकों में मिलती है या किसकी पुस्तक में निहित है? हर्ष के समय की जो सूचनाएं हैं, जो इंफॉर्मेशन है, किसके पुस्तक में जो है वर्णित है? तो सही जवाब है कल्हण के। ठीक है, कल्हण के पुस्तक के, कल्हण के जो पुस्तक है इसमें वर्णित है। हर्ष के समय की विस्तृत जो सूचना है दरबारी कवि बाणभट्ट की कृति हर्ष चरित्र से जो है प्राप्त होती है। इससे जुड़ी कुछ सूचनाएं कल्हण कृति राजतरंगिणी में भी मिलती हैं। कालिदास और हरिश्चंद्र की रचनाओं में हर्ष से संबंधित किसी भी सूचना का उल्लेख नहीं है, क्योंकि यह हर्ष से पूर्व के काल के हैं। 125 हर्ष चरित्र नामक पुस्तक किसने लिखी? हर्ष चरित्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी आप बताइए, काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा बाणभट्ट, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। हर्ष चरित्र ग्रंथ की रचना सुप्रसिद्ध लेखक बाणभट्ट ने की थी। यह वर्धन वंश के इतिहास का प्रमुख स्रोत है। इसमें लेखक अपने समकालीन शासक तथा उसके पूर्वजों के जीवन वृत्त का वर्णन जो है प्रस्तुत करता है। 126 हर्ष के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी?
हर्ष के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो कनौज थी। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। चीनी स्रोतों से पता चलता है कि हर्ष और राज्यश्री दोनों साथ साथ कनौज के राज सिंहासन पर बैठे थे। तो हर्ष और राजश्री दोनों एक साथ कनौज के राज सिंहासन पर बैठे। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कनौज को जो है ट्रांसफर कर ली और वह राजश्री को प्रशासनिक कार्यों में पूरी सहायता प्रदान कर सके, इसलिए ऐसा उसने किया था। यह हर्ष के विस्तृत साम्राज्य पर शासन करने के लिए भी उपयुक्त था। 127 सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहां स्थानांतरित की थी? सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहां स्थानांतरित की थी? तो सही जवाब है बताइए कनौज। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 128। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। इसका सही जवाब हो जाएगा कनौज तथा प्रयाग में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अन्य धर्मों से महायान की उत्कृष्टता सिद्ध करने के लिए हर्ष ने कनौज में विभिन्न धर्मों और संप्रदायों के आचार्यों की एक विशाल सभा बुलवाई थी। और चीनी साक्ष्यों के अनुसार, चीनी साक्ष्य के अनुसार अगर बात करें तो इन सब, इन सभा में 20 देशों के राजा जो है अप, मतलब कि 20 देशों के राजा अपने देशों के प्रसिद्ध ब्राह्मण, श्रमण, सैनिक, राजपुरुष आदि के साथ उपस्थित हुए थे। इस सभा की अध्यक्षता ह्वेनसांग ने की थी। साथ ही हर्ष के समय प्रति पांचवें वर्ष प्रयाग के संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयोजन किया जाता था जिसे महामोक्ष परिषद कहा गया है। ह्वेनसांग स्वयं छठे समारोह में उपस्थित हुआ था। इसमें 18 देशों के राजा जो है सम्मिलित हुए थे। 129 उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थान, वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थल या वह स्थान जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था, वह स्थल कहां पर है बताइए? सही जवाब है प्रयाग, बी ऑप्शन। 130 है, नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणवर्ती अग्रगमन को रोका। नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणवर्ती अग्रगमन को रोका, किसने रोका? पुलकेशिन द्वितीय ने, बी ऑप्शन। हर्ष के विजयों के फलस्वरूप उसके राज के पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक पहुंच गई। इधर पुलकेशिन द्वितीय भी उत्तर की ओर राज का विस्तार करना चाहता था। ऐसे स्थिति में दोनों के बीच युद्ध असंभावी हो गया। नर्मदा के तट पर दोनों के बीच युद्ध हुआ, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय ने हर्ष को पराजित किया। पुलकेशिन द्वितीय ही ऐहोल प्रशस्ति एवं ह्वेनसांग का विवरण जो है इस युद्ध के साक्ष्य हैं। 131 निम्नलिखित शासकों में से किसने हर्षवर्धन को पराजित किया था? निम्नलिखित शासकों में से किसने हर्षवर्धन को पराजित किया था?
इसका सही जवाब हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय, डी ऑप्शन। 132 है, चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का वर्ष था। चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का जो समय था, जो वर्ष था, वो कौन सा था? 618 ईस्वी, बी ऑप्शन। पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का शक्तिशाली राजा था। हर्ष के विजयों के फलस्वरूप उसके राज की पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक पहुंच गई। उधर पुलकेशिन भी उत्तर की ओर राज का विस्तार करना चाहता था। ऐसी स्थिति में दोनों के बीच युद्ध जो है असंभावी हो गया। फलस्वरूप हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें संभवतः हर्ष की पराजय हुई। देखिए, अल्टेकर का विचार है कि हर्ष और पुलकेशिन का युद्ध 630 से 634 ईस्वी के बीच कभी हुआ था। इसका पहला कारण तो यह है कि वल्लभी का युद्ध 630 ईस्वी के पहले नहीं हो सकता, यह युद्ध उसी का परिणाम था। इसके बाद पुलकेशिन का 630 ईस्वी का लोहनारा से प्राप्त लेख उसके द्वारा पराजित जिन शत्रुओं का उल्लेख करता है उसमें हर्ष का नाम नहीं है। 634 ईस्वी का ऐहोल अभिलेख इस युद्ध का उल्लेख करता है। और अप्रैल 2016 में भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट के अनुसंधानकर्ताओं ने, खोजकर्ताओं ने एक ताम्रपत्र लेख के आधार पर यह विचार व्यक्त किया कि चालुक्य शासक पुलकेशिन और हर्ष का युद्ध छह सौ अठारह ईस्वी में निश्चित किया जा सकता है। Imperial gazetteer imperial gazetteer of India में इस युद्ध का समय 620 ईस्वी के लगभग बताया गया है। इस युद्ध का समय 618 ईस्वी मानना अधिक उपयुक्त है। 133 कवि वाण निवासी था, कहाँ का? जो कवि वाण थे, वाण भट्ट निवासी थे, कहाँ के ये निवासी थे? बाण भट्ट का जो जन्म हुआ था बिहार में सोन नदी के किनारे अवस्थित पृथ्वीकुटा नामक गांव में हुआ था। पृथ्वीकुटा याद रखिएगा, सही जवाब है पृथ्वीकुटा, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं। और इनके पिता का नाम चित्र भानु और माता का नाम राजदेवी था। चित्र भानु पिता, माता का नाम राजदेवी था, याद रखिएगा। नेक्स्ट 134, ह्वेन स्यांग किसके शासनकाल में भारत आया था? ह्वेन स्यांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो आपको मालूम है सम्राट हर्ष के समय में। हर्षवर्धन के समय की सर्व प्रमुख घटना चीनी यात्री ह्वेन स्यांग के भारत आगमन की है। आ, उसकी उत्कट अभिलाषा महात्मा बुद्ध के चरण चिन्हों के द्वारा पवित्र किए स्थानों को देखने और पवित्र बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने की थी, जो दिनों में, जो दिनों भारत, जो दिनों, जो उन दिनों भारत में सुलभ थे। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए उसने तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए छह सौ उनतीस ईस्वी में प्रस्थान किया। अपनी भारत यात्रा के ऊपर उसने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है सियुकी। तो याद रखिएगा, सियुकी किसकी रचना है, ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी। हर्षवर्धन के समय में वह चीनी यात्री जो भारत की यात्रा की थी कौन था?
देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा सही जवाब है ह्वेन त्सांग। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 136 है, भारत की यात्रा करने वाला चीनी यात्री, देखिए युआन चुआंग, युआन चुआंग यानी ह्वेन त्सांग ने तत्कालीन भारत की सामान्य दशाओं और संस्कृति का वर्णन किया है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, सड़क और नदी मार्ग लूटमार से पूरी तरह सुरक्षित थे। जहां तक अपराधों के लिए दंड का प्रश्न है, अग्नि, जल और विष के द्वारा सत्य परीक्षा किया जाना जो है किसी भी व्यक्ति की निर्दोषित अथवा दोष के निर्णय का साधन थे। और तीसरा, व्यापारियों को नौघाटों और नौकाओं पर शुल्क देना पड़ता था। यानी बताइए, भारत की यात्रा करने वाले चीनी यात्री ह्वेन त्सांग ने तत्कालीन भारत की सामान्य दशाओं और संस्कृति का जो वर्णन किया है, इनमें से कौन सा कथन सही है? देखिए अगर पहला सिर्फ छोड़ दिया जाए, दूसरा तीसरा जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सत्य स्टेटमेंट है, यानी केवल दूसरा और तीसरा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ह्वेन त्सांग के अनुसार सड़कों पर आवागमन पूर्णतः सुरक्षित नहीं था। ह्वेन त्सांग स्वयं कई बार चोर डाकुओं के चंगुल में फंसा था, कई बार इसको लूटा गया था। इस प्रकार पहला कथन गलत है। ह्वेन त्सांग के अनुसार अपराध और निर्दोष सिद्ध करने के लिए अग्नि, जल, विष आदि का जो है दिव्य परीक्षाएं दी जाती थी, इनको लेना पड़ता था गलत करने वाले को, ठीक है। और उसके अनुसार व्यापारिक मार्गों, घाटों, बिक्री की वस्तुओं आदि पर भी कर लगते थे, जिससे राज्य को पर्याप्त धन प्राप्त होता था। 137 हर्ष के दरबार में ह्वेन त्सांग को एक दूत के रूप में किसने भेजा था? हर्ष के दरबार में ह्वेन त्सांग को एक दूत के रूप में किसने भेजा था? सही जवाब है डी ऑप्शन, उपयुक्त में से कोई नहीं। ह्वेन त्सांग चीन के तांग वंशी शासक ताई सुंग का समकालीन और इसी के राज का नागरिक था। तुर्क आक्रांताओं के भय से ताई सुंग ने अपने नागरिकों के लिए पश्चिम में विदेश यात्रा पर प्रतिबंध लगा रखा था। ह्वेन त्सांग ने तांग शासकों की राजधानी चंगन से स्वतंत्र रूप से भारतवर्ष के लिए छह सौ उनतीस ईस्वी में प्रस्थान किया। भारत प्रवास के बाद जब वह वापस चीन पहुंचा तब सम्राट ने उसके कृत्यों के लिए उसे दंडित करने के दंडित करने के बजाय उसका स्वागत किया था और उसे जो है अपना आध्यात्मिक सलाहकार नियुक्त किया था। 138 ह्वेन त्सांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था। ह्वेन त्सांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन सा था? सही जवाब है मथुरा, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
चीनी यात्री ह्वेन सियांग हर्षवर्धन के समय में भारत आया था। इसके अनुसार मथुरा उस समय सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था, जबकि वाराणसी रेशमी वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध था। ह्वेन सियांग बताता है कि थानेश्वर की समृद्धि का प्रधान कारण वहां का व्यापार ही था। बाण ने थानेश्वर नगरी को अतिथियों के लिए चिंतामणि भूमि और व्यापारियों के लिए लाल भूमि बताया है। यहाँ के निवासी अधिकांशतः व्यापारी थे जो विभिन्न वस्तुओं के व्यापार करते थे। उज्जैनी और कनौज भी इस काल में आर्थिक दृष्टि से अत्यंत समृद्ध थे, फले फूले थे। एक सौ उनचालीस, कौशियस शब्द का प्रयोग किया गया है किसके लिए? कौशियस शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? कौशियस शब्द रेशम के लिए यह शब्द का प्रयोग हुआ है। गुप्त और गुप्तोत्तर काल में रेशम के लिए कौशियस शब्द का प्रयोग किया जाता था। 140 चीनी यात्री ह्वेन सियांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? चीनी यात्री ह्वेन सियांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? इसका सही जवाब हो जाएगा नालंदा, डी ऑप्शन। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए छह सौ सैंतीस ईस्वी में ह्वेन सियांग नालंदा विश्वविद्यालय गया। इस समय यहाँ के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। लगभग डेढ़ वर्ष तक नालंदा में निवास करके उसने योग शास्त्र का अध्ययन किया। इसके बाद वह बंगाल, उड़ीसा, धान्यकटक होता हुआ कांची पहुंचा। अपनी यात्रा के दूसरे दौर में ह्वेन सियांग पुनः नालंदा आया और वहां उसने व्याख्यान दिए। 141 आज भी भारत में ह्वेन सियांग को याद करने का मुख्य कारण क्या है? आज भी भारत में ह्वेन सियांग को याद करने का जो मुख्य कारण है वो क्या है? उसकी रचना सियू की रचना, सियुकी की रचना। ह्वेन सियांग ने अपने यात्रा विवरण के ऊपर एक ग्रंथ लिखा जिसे सियुकी कहा जाता है। ह्वेन सियांग के इसी रचना के कारण उसे याद किया जाता है क्योंकि इसमें तत्कालीन भारत संबंधी काफी जानकारी उपलब्ध होती है। 142 चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा की थी वह कौन था? चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा की थी वह था ह्वेन श्यांग। ह्वेन सांग यानी सी ऑप्शन। ह्वेन सांग ने भीनमाल की यात्रा की थी। ह्वेन सांग चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के समय में भारत आया था। इसे यात्रियों का राजकुमार और इसकी यात्रा विवरण को सियुकी कहा जाता है। सियुकी नामक यात्रा विवरण किससे जुड़ा हुआ है आप बताइए। सियुकी नामक यात्रा विवरण किससे जुड़ा हुआ है? नेक्स्ट प्रश्न याद रखिएगा, सही जवाब हो जाएगा ह्वेन सांग के साथ। ह्वेन सांग की यह रचना है सियुकी। 144 चीनी यात्री इत सिंह ने बिहार का भ्रमण किया लगभग कब? चीनी यात्री इत सिंह ने बिहार का लगभग कब भ्रमण किया था?
सही जवाब है उपयुक्त में से कोई नहीं। चीनी यात्री इत सिंह ने जब वह युवक था, बालक था, अपने सैंतीस बौद्ध सहयोगियों के साथ बौद्ध धर्म के अवशेषों को देखने की इच्छा से विश्व का भ्रमण करने का निश्चय किया। बाद में उसके साथियों ने उसका साथ छोड़ दिया। वह अकेले कैंटन नगर से जहाज में बैठकर भारत की यात्रा पर चल पड़ा। वह दक्षिण के समुद्री मार्ग से होकर भारत आया। सुमात्रा होता हुआ वह चीन वापस जो है लौट गया। 145 निम्नलिखित में से कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लेखित हुंडी के रूप की परिभाषा बताता है? कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः लिखित हुंडी के स्वरूप की परिभाषा करता है, बताता है? तो वह विनिमय पत्र, सी ऑप्शन, हुंडी। भारत में साख पत्रों का प्रचलन बहुत प्राचीन है, इसे हुंडी कहा जाता है। व्यापार में माल का क्रय और विक्रय नगद और उधार दोनों किया जाता है। यदि माल क्रय या विक्रय नगद होता है तो ऐसी स्थिति में भुगतान तत्काल कर दिया जाता है। दूसरी तरफ यदि व्यापारी उधार लेना या लेन देन करता है और सौदों का मूल्यांकन जो है तुरंत ना चुकाकर मूल्य मतलब कि तुरंत ना चुकाकर भविष्य में चुकाता है तो ऐसी स्थिति में भावी भुगतान की समस्या का समाधान साख पत्रांक माल बेचने वाले व्यक्ति को एक निश्चित अवधि में भुगतान का आश्वासन देता है। आधुनिक समय में इन साख पत्रों को विनिमय विपत्र या प्रतिज्ञा विपत्रों के नाम से जाना जाता है। 146 चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? सही जवाब है इन तु, इन तु, बी ऑप्शन। प्राचीन कालीन चीनी लेखकों ने भारत का उल्लेख यिन तु या थियान तु के नाम से किया है। 147 नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण क्या था? नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण था मुसलमान, यानी ऑप्शन ए। नालंदा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी के अधीन तुर्क मुस्लिम आक्रमणकारियों के द्वारा नष्ट किया गया था। यह भारत में बौद्ध मत के पतन के लिए अंतिम प्रहार के रूप में देखा जाता है। 148 भारत में सबसे प्राचीन प्राचीन विहार है। भारत में सबसे प्राचीन विहार कौन सा है? तो है नालंदा विहार। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। दिए गए विकल्प में से बिहार प्रांत में स्थित नालंदा भारत में सबसे प्राचीन विहार है। पांचवी सदी के मध्य गुप्तों के समय में नालंदा स्थित विश्वविद्यालय अस्तित्व में आया। सर्वप्रथम कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा बौद्ध विहार को दान दिया। बाद में बुध गुप्त और तथागत गुप्त तथा बालादित्य नामक गुप्त शासकों ने भी इस विहार को दान दिया। नेक्स्ट 149 नालंदा कहां पर स्थित है? नालंदा कहां पर स्थित है? तो सही जवाब है बिहार में, यानी डी ऑप्शन। 150 गुप्तोत्तर युग में प्रमुख व्यापारिक केंद्र था। गुप्तोत्तर युग में प्रमुख व्यापारिक केंद्र कनौज था। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
देखिए, गुप्तोत्तर युग में व्यापार का केंद्र उज्जैन से हटकर कनौज हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। और उज्जैन का महत्व गुप्त काल में शक विजय के बाद बहुत बढ़ गया था, जब चंद्रगुप्त द्वितीय ने इसे दूसरी राजधानी बनाया था। गुप्तोत्तर काल में हर्ष ने कनौज को थानेश्वर के स्थान पर अपनी राजधानी बनाया था। कनौज गंगा यमुना दोआब में स्थित होने और महत्वपूर्ण व्यापारिक स्थल होने के कारण तीन शक्तियों पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट के आकर्षण का केंद्र भी बना। एक सौ इक्यावन कथन ए कह रहा है कि सामंतवाद का विकास गुप्तोत्तर काल की कृषक संरचना की प्रमुख विशेषता थी। कारण आर, इस काल में भूस्वामी मध्यस्थ वर्ग एवं आश्रित आश्रित कृषक वर्ग अस्तित्व में आया। इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है, आप बताइए। देखिए, अगर बात करें तो इन दोनों में से जो कथन सत्य है, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कैसे, तो इसके बारे में व्याख्या जो ऊपर दिया गया है। एक सौ बावन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चीनी चीनी तीर्थ यात्री फाह्यान ने कनिष्क के द्वारा आयोजित की गई चतुर्थ महान बौद्ध परिषद में भाग लिया। दूसरा, चीनी तीर्थयात्री ह्वेनस्यांग हर्ष से मिला और उसे बौद्ध धर्म का प्रतिरोधी पाया। इन दोनों में से जो सही कथन है वो कौन सा है, तो ना ही पहला और ना ही दूसरा कथन सही है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। चीनी तीर्थयात्री फाह्यान गुप्तवंशी शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। उसने भारत के विभिन्न स्थलों की यात्रा की। चीनी तीर्थयात्री ह्वेनस्यांग ने छह सौ उनतीस ईस्वी में तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया। हर्ष ह्वेनस्यांग से मिलने के पूर्व ही बौद्ध धर्म की ओर उन्मुख हो चुका था। ह्वेनस्यांग से भेंट के बाद उसने बौद्ध धर्म की महायान शाखा को राजाश्रय प्रदान किया था। वह पूर्ण बौद्ध बन गया। एक सौ तिरपन, कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो ऑप्शन दिया गया डाउटफुल है। फाह्यान के भारत भ्रमण का जो काल है केवल 10 वर्ष का है, यानी 402 से 412 ईस्वी तक, जबकि उसकी चीन से कुल यात्रा की अवधि 399 से 414 ईस्वी तक रही है। ह्वेनस्यांग का भारत भ्रमण छह सौ उनतीस ईस्वी से 645 ईस्वी ईस्वी रहा है और इत्सिंग का भारत भ्रमण 671 से छह सौ पंचानवे ईस्वी, जबकि अल मसूदी ने 915 से 16 ईस्वी में भारत भ्रमण किया था। 154 निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मुल्तान के सूर्य मंदिर का उल्लेख वेनसियांग, अबू जईद और अल मसूदी तथा अल बरूनी ने किया है। दूसरा, सांबपुर यात्रोत्सव सूर्य पूजा से संबंधित था। सांबपुर यात्रोत्सव यात्रोत्सव सूर्य सूर्य पूजा से क्या संबंधित था, तो बताइए।
देखिए इसमें जो सही है वो है पहला और दूसरा, दोनों सही है, यानी सी ऑप्शन। इसके बारे में अगर बात करें तो मुल्तान के सूर्य मंदिर का उल्लेख ह्वेनसांग, अबू जईद, अल मसूदी और अल बरूनी ने किया है। 155 भारतीय इतिहास के संदर्भ में कौन से सामंती व्यवस्था के अनिवार्य तत्व हैं? सामंती व्यवस्था के जो अनिवार्य तत्व हैं, तत्व हैं वो कौन से हैं? तो देखिए अगर बात करें तो पहला छोड़ दिया जाए तो दूसरा भूमि के नियंत्रण तथा स्वामित्व पर आधारित प्रशासनिक संरचना का उदय, तीसरा सामंत और उसके अधिपति के बीच स्वामी दास संबंध का बनना, यानी दूसरा तीसरा बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन। सामंत शब्द का उल्लेख कौटिल्य के अर्थशास्त्र में स्वतंत्र पड़ोसी के अर्थ में किया गया है। सर्वप्रथम अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र में इस शब्द का प्रयोग जागीरदार के लिए किया है। याद रखिएगा, सामंती व्यवस्था का अंकुरण शक कुषाण काल में हुआ, राजपूत काल तक आते आते यह समाज में पूर्णतः प्रतिष्ठित हो गया। भारत में सामंती व्यवस्था कुषाणों से लेकर राजपूत काल, सल्तनत काल, मुगल काल तक प्रशासनिक व्यवस्था का अभिन्न अंग बनी रही। इस व्यवस्था के चरम उत्कर्ष काल में भारत के राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन पर इसका गहरा प्रभाव पड़ा। सामंतों के प्रशासन पर अगर बात करें तो प्रशासन पर बढ़ते प्रभाव के कारण केंद्रीय सत्ता अत्यंत जो है कमजोर हो गई। अपनी शक्ति के लिए सम्राट पूर्णतः सामंतों पर आश्रित होने लगा। सामंतवाद के विकास के सामाजिक आर्थिक कारण शक कुषाण युग में स्पष्ट होने लगे, स्पष्ट दिखने लगे। इस समय ग्रामों में ग्रामपतियों का एक संपन्न वर्ग उठ खड़ा हुआ, जिसकी अधीनता में निर्धन किसानों का वर्ग था। इसके साथ ही विदेशी जातियों ने कुलीन शासक वर्ग का स्थान ग्रहण कर लिया। इस प्रकार स्वामी सामंत संबंधों का विकास हुआ। भारतीय सामंती व्यवस्था यूरोपीय सामंती व्यवस्था से भिन्न थी। भारत में भूमि पर राजकीय स्वामित्व पाया जाता था, यानी सामंती व्यवस्था से भूमि के नियंत्रण तथा स्वामित्व वाली प्रशासनिक व्यवस्था का उदय हुआ। निम्नलिखित कथनों में से कौन आठवीं शताब्दी के संत शंकराचार्य के बारे में सही नहीं है? कौन सा आठवीं शताब्दी के संत शंकराचार्य के बारे में सही नहीं है, बताइए। तो सही जवाब है उन्होंने प्रयाग को तीर्थराज नाम दिया, यह सही नहीं है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। शंकराचार्य को शंकर, श्री शंकराचार्य आदि नामों से भी जाना जाता है। आठवीं शताब्दी में इनका जन्म केरल के एक छोटे से गांव कलाडी में हुआ था। शंकराचार्य के समय बौद्ध और जैनियों के प्रभाव में आकर जो है हिंदुत्व समाप्त होता जा रहा था। इसी को रोकने के लिए इन्होंने वेदांत पर बल दिया। हिंदू धर्म के इन्हीं उत्थान के प्रयासों के लिए उन्होंने सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली। वेदों के अध्ययन और संकलन के लिए उन्होंने संपूर्ण भारत की पैदल यात्रा की। उनके दर्शन को अद्वैत वेदांत के नाम से जाना जाता है। शंकराचार्य के द्वारा स्थापित चार मठ वर्तमान में भी हिंदू धर्म के पथ प्रदर्शक माने जाते हैं। इनका जो विवरण है आप याद रखिए, कर्नाटक में श्रृंगेरी मठ दक्षिण में, ठीक है, ये कर्नाटक में श्रृंगेरी जो मठ है वो दक्षिण में है, और पश्चिम में गुजरात के द्वारका में, ठीक है।
इसके बाद पुरी जो है उड़ीसा के, उड़ीसा में पूरब दिशा में, और ज्योति मठ, जोशी मठ उत्तराखंड ये उत्तर में है। दिशा और स्थान दोनों याद रखना है। 157 है आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म कहाँ हुआ था? आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म हुआ था, उनका जन्म कहाँ हुआ था आप बताइए। उनका जन्म केरल में हुआ था, केरल के एक गांव में हुआ था, गांव का नाम याद रखिएगा। आदि शंकराचार्य के द्वारा स्थापित चार मठ कहाँ स्थित है? आदि शंकराचार्य के द्वारा स्थापित चार मठ जो है वो कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा जोशी मठ, द्वारका, पुरी और श्रृंगेरी। तो डायरेक्शन याद रखिएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। निम्नलिखित में से कौन सा चार धाम में सम्मिलित नहीं है? चार धाम में जो सम्मिलित नहीं है वह है मानसरोवर। चार धाम में बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम आते हैं, जबकि छोटा चार धाम में उत्तराखंड में स्थित गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ आते हैं। आदि शंकराचार्य के द्वारा स्थापित चार मठ हैं, उत्तर में ज्योति मठ, दक्षिण में श्रृंगेरी, पूरब में पुरी और पश्चिम में द्वारका। 160 निम्नलिखित जोड़ों में कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित जोड़ों में कौन सुमेलित नहीं है? तो हरिषेण का जो संबंध दिया गया है जो सुमेलित नहीं है, हरिषेण का जो संबंध दिया गया है हर्ष से दिया गया है जो कि सही सुमेलित नहीं है। हरिषेण प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता समुद्रगुप्त का संधि विग्रहिक सचिव था, जबकि हर्ष का दरबारी कवि बाणभट्ट था। 161 आपको मिलान करना है दरबारी कवि और राजा के साथ, तो चलिए मिलान करते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? जैसे पहला है अमीर खुसरो, इसके जो अमीर खुसरो जो है किसके दरबारी कवि थे? तो अमीर खुसरो का जो संबंध है याद रखिएगा किसके साथ है? तो समुद्रगुप्त, सॉरी अलाउद्दीन खिलजी, माफ कीजिएगा। जो अमीर खुसरो हैं इनका जो संबंध है किसके साथ है? अलाउद्दीन खिलजी के साथ है। कालिदास का जो संबंध है वो है आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के साथ। हरिश्रेण का जो संबंध है समुद्रगुप्त से है, समुद्रगुप्त हरिसेन, और बाणभट्ट का संबंध हर्षवर्धन से। हर्षवर्धन के समय में ये जो थे मतलब कि कवि थे, या इनका जो संबंध है इन्हीं से है। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि और उसके नवरत्नों में से एक थे। हरिश्रेण समुद्रगुप्त का संधि विग्रहिक सचिव और बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। 162 आपको बताना है कि सही जोड़े आ, मतलब कि आपको लगाने हैं, यानी इसको भी मिलान करना है। इसका सही मिलान क्या होगा आप बताइए। तो चलिए मिलान करते हैं। भोज, भोज का जो संबंध है किससे है? भोज का संबंध जो है वो है आपका धार से, भोज धार। दुर्गावती का जो संबंध है वो है आपका गोंडवाना से। समुद्रगुप्त का जो संबंध है किससे है? समुद्रगुप्त विदिशा, और अशोक का संबंध उज्जैन से है, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी।
और दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। भोज का संबंध धार से है, दुर्गावती का गोंडवाना से है, समुद्रगुप्त का विदिशा, अशोक का उज्जैन। 163 आपको इसमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है, कौन सही सुमेलित है इनमें से बताइए। तो देखिए इसमें भेलसा मध्य प्रदेश और गिरिनगर ये गुजरात में है, यानी पहला दूसरा, अ, पहला तीसरा बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए। भेलसा मध्य प्रदेश में है, द्वार समुद्रम या हलेबीडु कर्नाटक में है, गिरिनगर गुजरात में है और स्थानेश्वर या थानेश्वर हरियाणा में है, यानी सही ऑप्शन ए होगा। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में प्राचीन भारत में स्थापत्य कला के बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है और आप हमें सपोर्ट इसी तरह देते रहें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।